हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आइए बहुत अच्छे होंगे और आजकल आप लोगों को क्लासेस बहुत अच्छे से समझ में आ रही होंगी। डेली क्लासेस बहुत छोटी रहती हैं, लेकिन जो भी टॉपिक हम लोग उठा रहे हैं उससे जुड़े हुए जितने भी अभी तक एग्जाम में प्रश्न आए हैं उन सभी को आप लोगों को पहले तथ्य के माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही हैं। उसके बाद उन सब का प्रश्न और उत्तर भी आप लोगों से अभ्यास के रूप में दिया जा रहा है, ताकि आप लोग अब तक आए हुए प्रश्नों को हल भी कर सकें और आगे आने वाले प्रश्नों को भी अच्छे से समझ सकें कि किस तरह के प्रश्न आयोग के द्वारा आगे पूछे जाएंगे। तो क्लासेस डेली बहुत ही महत्वपूर्ण है और आज का टॉपिक भी आपका बहुत ही शानदार है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 18 पुराणों के बारे में। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। आपके 18 पुराण कौन-कौन से हैं? पुराणों के रचयिता लोमहर्ष के पुत्र उग्र श्रवा को माना जाता है। याद रखिएगा, पुराणों के रचयिता का नाम क्या है? तो ये लोमहर्ष के पुत्र हैं जिनका नाम है उग्र श्रवा। एग्जाम में आया हुआ है। इसकी रचना का टाइम पीरियड भी पूछा गया, तो इसका समय है पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर पाँचवीं शताब्दी ईस्वी तक, यानी कि लगभग 10 शताब्दियों के बीच इसकी रचना हुई है। ये कोई छोटे टाइम पीरियड में रचना नहीं हुई है, अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग पुराणों की रचना हुई है। आप देख रहे हैं 10 शताब्दी के बीच इसकी रचना हुई है। पाँच, पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर के पाँचवीं शताब-, शताब्दी ईस्वी तक इसका जो, अ, रचना है ये हुआ है। आगे जो फैक्ट है ये एग्जाम में बार-बार पूछा गया है। पुराणों का विषय वस्तु, तो पुराणों में 5 विषय वस्तु हैं और इन विषय वस्तु को भी मैंने डिटेल में बताया हुआ है। देखिए आपके सामने है पहला विषय वस्तु सर्ग। सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मन्वंतर और वंशानुचरित। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा है जो पुराणों की विषय वस्तु है और इनमें से कौन सा है जो पुराणों की विषय वस्तु नहीं है। तो आपको ये पांचों विषय वस्तु याद होने चाहिए, सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मन्वंतर और वंशानुचरित। सर्ग में क्या है? जंगल की जो रचनाएं हैं वो सर्ग में रखी गई हैं। प्रतिसर्ग में क्या है? तो प्रलय के बाद पुनः जगत की जो रचना हुई उसका वर्णन किया गया है प्रतिसर्ग में। वंश में क्या दिया है? तो इसमें देवताओं तथा ऋषियों की वंशावली दी गई है। जो मान्यवंतर है इसमें महायुगों, महायुगों में सबसे पहले क्या आता है? कृत युग, जिसे कहा जाता है सतयुग। उसके बाद आता है त्रेता युग, जिसमें राम का जन्म हुआ ऐसा माना जाता है। उसके बाद आता है द्वापर युग, जिसमें कृष्ण का जन्म हुआ ऐसा माना जाता है। और उसके बाद जो आता है वो है कलयुग। तीन महान युगों का क्रम भी पूछा गया है, तो याद रखिएगा पहले कृत युग या सतयुग, उसके बाद त्रेता युग, फिर द्वापर युग और फिर है कलयुग। इसका वर्णन पुराणों के मन्वंतर में दिया गया है। ये चीज़ भी याद रखिएगा, पूछ सकता है कि इन पांच जो चार महा आपके युग हैं इनका वर्णन कहाँ मिलता है, तो पुराणों में मिलता है। और पुराणों में अगर विषय वस्तु में पूछ ले तो आपका मन्वंतर हो जाएगा। बच्चा लोग बहुत इंपॉर्टेंट है। वंशानुचरित में क्या दिया गया है, तो पांचवा जो विषय वस्तु है वंशानुचरित, इसमें प्राचीन राज्य का इतिहास है और राजवंशों की कहानियां हैं। जो प्राचीन आपका राज्य इतिहास है, जो प्राचीन काल के जो आपके राज्य हुआ करते थे और जो राजवंश हुआ करते थे उन्हीं का इतिहास और कहानियाँ दी गई हैं वंशानुचरित में। पुराणों की संख्या कितनी है, तो अट्ठारह है, आप सभी को ये पता होगा। लेकिन ऐतिहासिक दृष्टि से कितने पुराण हैं जो महत्वपूर्ण हैं, तो ऐतिहासिक दृष्टि से आपके पांच पुराण ऐसे हैं जो महत्वपूर्ण हैं, जिसमें पहला पुराण है विष्णु पुराण, जो ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि विष्णु पुराण में मौर्य वंश की जानकारी प्राप्त होती है। एग्जाम में कई बार आया है कि मौर्य वंश की जानकारी कौन से पुराण से मिलती है, तो ये विष्णु पुराण है जिससे मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। दूसरा है मत्स्य पुराण, इससे सातवाहन वंश की जानकारी प्राप्त होती है। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आया हुआ कि सातवाहन वंश की जानकारी कौन से पुराण से मिलता है, तो ये मिलता है मत्स्य पुराण से। साथ ही ये क्वेश्चन भी आया है कि सबसे पुराना जो आपका पुराण है वो कौन सा है, तो मत्स्य पुराण को ही सबसे पुराना और सबसे प्रमाणित पुराण माना जाता है। याद रखिएगा, इसमें विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख मिलता है। साथ ही जल प्लावन की कथा और लिंग पूजा का सबसे पहले उल्लेख भी इसी में मिलता है। तो ये सारे फैक्ट याद रखिएगा। सबसे प्राचीन पुराण है, साथ ही सबसे प्रमाणिक पुराण है, दस अवतारों का उल्लेख है, जल प्लावन की कथा का उल्लेख है, लिंग पूजा का वर्णन है इसमें, सातवाहन वंश की जानकारी है इसमें। ये सारे फैक्ट एग्जाम में पूछे गए हैं। किन्हीं एग्ज़ामों में, यानी कि विभिन्न एग्ज़ामों में किसी न किसी एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन बने ही बने हैं। अगला पुराण है आपका वायु पुराण। ये क्वेश्चन भी आया है कि गुप्त वंश के बारे में जानकारी कौन से पुराण से पता चलता है, तो ये है आपका वायु पुराण। वायु क्या होता है, गुप्त होता है, हमें दिखाई नहीं देता, तो ये कैसा पुराण है आपका वायु पुराण, यानी कि ये गुप्त वंश से जुड़ा हुआ है। और सातवाहन वंश के लोग क्या थे, अपने आप को ब्राह्मण कहते थे। खास करके जो गौतमी पुत्र सातकर्णी, वो अपने आप को एक ब्राह्मण, सर्वश्रेष्ठ ब्राह्मण कहते हैं। तो ब्राह्मण लोग मछलियाँ नहीं खाते। तो मत्स्य पुराण का संबंध किससे है, सातवाहन वंश से है। चौथा जो ऐतिहासिक पुराण है वो है ब्रह्मांड पुराण। इससे क्या पता चलता है, तो नाग वंश और वाकाटक वंश की जानकारी मिलती है हमें ब्रह्मांड पुराण से। याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला ऐतिहासिक पुराण है आपका भागवत पुराण। इससे धार्मिक संप्रदायों के विकास की जानकारी मिलती है। जितने धार्मिक संप्रदायों का विकास हुआ समय समय पे, इनके बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलता है, भागवत पुराण से मिलता है। तो ये पांच आपके ऐतिहासिक पुराण है जिनसे किसी न किसी वंश के इतिहास या विभिन्न चीज़ों की जानकारियाँ इससे मिलती हैं, इसलिए ऐतिहासिक पुराण आपके पांच हैं अट्ठारह में से। इसके अलावा जो अन्य पुराण हैं उनको भी देख लेते हैं हम। विष्णु पुराण में और क्या उल्लेख मिलता है? विष्णु पुराण ऐतिहासिक आपका पुराण था, इसमें और क्या मिलता है? तो विष्णु के अवतारों का उल्लेख है। साथ ही इसी ग्रंथ में बुद्ध को विष्णु का अवतार बताया गया है। बुद्ध को विष्णु का नौवां अवतार माना जाता है, याद रखिएगा। और इसका उल्लेख किस ग्रंथ में है? तो विष्णु पुराण में है कि जो महात्मा बुद्ध या भगवान बुद्ध थे ये विष्णु के नौवें अवतार हैं। लिंग पुराण में क्या दिया गया? इसमें शिव के 28 अवतारों का उल्लेख है लिंग पुराण में, और इनका अंतिम अवतार पाशुपत संप्रदाय के संस्थापक लकुलिश को माना जाता है। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि पाशुपत संप्रदाय के संस्थापक कौन है? लकुलिश। और ये शिव के अंतिम अवतार हैं, अट्ठाईसवें अवतार है। ये किसमें कहा गया है? ये कहा गया है लिंग पुराण में। अगला पुराण है आपका वामन पुराण। वामन पुराण में शिव पार्वती के विवाह का वर्णन है और ये सबसे छोटा पुराण माना जाता है। याद रखिएगा सबसे छोटा पुराण कौन सा है? वामन। नाम भी, नाम से ही पता चल रहा है कि छोटा है, तो ये पुराण भी सबसे छोटा है जिसमें शिव पार्वती के विवाह का उल्लेख मिलता है। अगला पुराण है आपके सामने मार्कंडेय पुराण। मार्कंडेय पुराण में देवी दुर्गा की महिमा का वर्णन है। तो याद रखिएगा जो देवी दुर्गा है इनकी महिमा का वर्णन किस पुराण में है? मार्कंडेय पुराण में है। स्कंद पुराण में क्या खास बात है? तो स्कंद पुराण आपका सबसे बड़ा पुराण है। आप सभी ने देखा कि जो आपका वामन पुराण है ये सबसे छोटा है, तो सबसे बड़ा कौन सा हो गया? स्कंद पुराण जो है ये सबसे बड़ा हो गया। साथ ही स्कंद पुराण में तीर्थ स्थलों का वर्णन मिलता है। याद रखिएगा इसमें तीर्थ स्थलों का वर्णन मिलता है। सबसे बड़ा पुराण है जो स्कंद पुराण है आपका। इसके अलावा जो दसवां पुराण है वो ब्रह्म पुराण है। ग्यारहवां जो पुराण है ये पद्म पुराण है। बारहवां पुराण आपका नारद पुराण है। तेरहवां आपका जो पुराण है ये आपका यहाँ पे होना चाहिए था तेरहवें में, यहाँ पे इसको मैं आपको बता दूंगी बाद में, या आप लोग देख लीजिएगा। तेरहवां यहाँ कुछ मिसप्रिंट हो गया है। और आपका नेक्स्ट है चौदहवां अग्नि पुराण, पंद्रहवां भविष्य पुराण, सोलहवां वराह पुराण और सत्रहवां कूर्म पुराण, अठारहवां गरुड़ पुराण। तो ये पुराण आपके इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ दस से लेकर के आप अठारह तक का जो आठ पुराण है ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी इसके ऊपर के जो आपके पुराण हैं इनसे जो इनमें जो फैक्ट दिए गए छो-, सबसे छोटा, सबसे बड़ा, वामन पुराण, लिंग पुराण, विष्णु पुराण, भागवत पुराण, ब्रह्मांड पुराण, ये सब एग्जाम में पूछे गए हैं। खास करके ब्रह्मांड पुराण, वायु पुराण ये पूछा गया है, मत्स्य पुराण कई बार पूछा गया है और विष्णु पुराण भी एग्जाम में कई बार आया है। पुराणों की संख्या और पुराणों का विषय वस्तु भी आया हुआ है। साथ ही महायुगों का क्रम पूछा गया है, इनकी रचयिता का नाम और इसका टाइम पीरियड भी पूछा गया है। तो हर एक लाइन से क्वेश्चन आए हुए हैं, बार बार आए हुए हैं, विभिन्न एग्जाम में आए हुए हैं। तो इन सभी तथ्यों को एक जगह कलेक्ट किया गया है आप लोगों के लिए। बच्चा लोग अगर क्लास अच्छा लगता है तो शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, इससे मनोबल मिलता है, ऊर्जा मिलती है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ और ऐसे ही फैक्टों के साथ। Thank you, thank you so much.